हेलो गाइज वोलकुल बाक तो मैं चानल पर्क्स एंड रूस्प्रोर आज मैं आपको मग केक की रेसिपी शेयर कर दे वालें वह भी बहुत ही कम इंग्रेटियंट के साथ सिर्फ हम लग तीन इंग्रेटियंट यूज करेंगे और चॉकलेट केक बनाएंगे इजनी स्नैक्स के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है इसे शाम को जरूर ट्राइ करें चलिए शुरू करते हैं मैं यहां एक ओर्यो बिस्कित का पाकेट यूज करूंगी पांच से छे पीसेज ओर्यो ले लेना है एक कप के लिए अब ओर्यो के पीसेज के ओर एक एक करके एक पैकेट में ट्रांसफर कर दे एक रोलिंग पिन लेकर ओर्यो को क्रश करना है और इसका पाउडर बनाना है अब चाहे तो इसे मिक्सर में भी ब्लेंट करके पाउडर बना सकते अब क्रश किये हुए ओरियोज को कप में ट्रांसफर कर दे वान बाइट टीस्पून बेकिंग पाउजर आड़ करना है क्रश्ट ओरियोज में और इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है चार टेबल स्पून गरम दूद आड़ करना है अब इन सब को अच्छे से मिक्स करना है इसमें कोई भी लंप्स नहीं होना चाहिए तो केक बहुत ही अच्छा बनेगा एक पैन को डगक कर पाऊच मिनेट केलिए लोग फ्लेव में प्रीहीट करना है बाच मिनेट हो गया है इस्में अब हम एक वाईर स्टैन्स प्लेस करेंगे और उसके ऊपर एक प्लेट लग करों और कप सको फ्लेस कर के और डगा कर 20 मिनेट केलिए लूब मीडियम फ्लेव म पखने के लिए छोड़ें 20 मिनिट हो गया है तो चलिए चेक करते हैं केक कैसे बना है केक को एक टूथपिक की हल्प से चेक कर ली टूथपिक पूरा क्लियर है मतलब केक रेडी है थोड़ा सा चौको चिप्स के साथ केक को गार्डिश कर ले ये ऑप्शिनल है आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं वाव केक बहुत ही जादा सौफ्ट और यम्मी बना है मैंने तो अपना कप्टिक बना के खा लिया अब आप बना कर सब्सक्राइब करें और मेरे दीडियों लाइक कर दें और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकल प्रेस कर पे ताकि मेरी अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समसे पहले पहुत सब्सक्राइब बिलते हैं अगले वीडियो पे तिल दें गुद ब्राइब